था कि पावर सप्लाई में बहुत ही ज़रूरत है इसको स्मूथ बनाने के लिए, क्योंकि जितनी ही पावर सप्लाई हमारी कांस्टेंट और स्मूथ होगी उतना ही इसकी लाइफ होती है, यानी जो लाइफ इसका होता है वो बढ़ जाता है इसकी प्रोडक्शन की वजह से। तो इसमें एक ख़ास बात हमने देखा है जो काफ़ी डिफरेंस देखने को मिला है अदर मदरबोर्ड से। जैसे कि यहाँ पर देखें, ये तीन कैपेसिटर यूज़ किए गए हैं, यानी तीन पीएफ लगे हुए हैं। चार सौ सत्तर, चार सौ सत्तर का ये लगा हुआ है और ये अलग है जो कि सर्किट डायग्राम में दिया गया है। का जो ये दोनों डायोड यूज किए गए हैं, ये है ब्रिज डायोड, यानी ब्रिज रेक्टिफायर डायोड है, दो हैं और दोनों को इसके इंटरनल कैसे हैं उसके डिज़ाइन को हम यहाँ पर दिखाते हैं। और ख़ास बात ये है कि जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी स्मार्ट होती चली जा रही है, ऐसे ऐसे यहाँ पे पावर सप्लाई को भी स्मार्ट बनाने की जो है पूरी कोशिश कंपनी कर रही है, जो कि यहाँ पर कुछ आपको दिखाने मतलब दिखा रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखें, ये पावर फिल्टर में दो कॉइल यूज किए गए हैं और दो ये हमारा रेक्टिफायर डायोड यूज किए गए हैं। लेकिन फ़िलहाल आज इस रेक्टिफायर डायोड के इंटरनल इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं और समझते हैं। ये है इसका इंटरनल डायग्राम। जैसा कि वहाँ पर देखें, ये दो जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है, एक ये और एक ये, तो ये हमारा जो है इंटरनल इसमें नहीं दिया गया है, इसमें दिए हैं इसलिए कि दोनों का कनेक्शन कैसे होता है उसको यहाँ पर दिखाए हैं। जैसे यहाँ पर देखें, ये है इसका पिन नंबर एक और जो कि प्लस है। अब जैसे पिन नंबर एक यहाँ पे पॉजिटिव ये है और निगेटिव ये, यानी प्लस और माइनस, ये हमारा डीसी आउटपुट होता है। अब यहाँ पे एसी इनपुट होता है, जैसे यहाँ पे न्यूट्रल और फेज की लाइन होती है, लेकिन यहाँ पर देखिए डायरेक्ट जोड़ा हुआ है। अब ये दोनों डायरेक्ट जुड़ के ये न्यूट्रल हो जाएगा, फिर यहाँ पर दोनों ये पिनें आपस में जुड़ के ये हो जाएगा लाइन, तो ये न्यूट्रल और फेज की लाइन हो जाएगी। और यहाँ पर जो इसका आउटपुट मिलेगा प्लस और माइनस का, तो प्लस और प्लस में जुड़ जाएगा और माइनस माइनस में, यानी निगेटिव निगेटिव में, पॉजिटिव पॉजिटिव में, तो ये दोनों मिलके हो जाएंगे प्लस और माइनस, पॉजिटिव निगेटिव। अब इसको इस तरीके से समझें कि जैसे यहाँ पर देखें, ये चार चार डायोड का ये ब्रिज बना हुआ है और दोनों ब्रिज को हमने इस तरीके से जोड़ा है कि जिसके यहाँ पर देखेंगे एनोड, ये एनोड यहाँ पर ऐसे जुड़े हुए हैं आपस में, और यहाँ पर कैथोड और एनोड को यहाँ पे जोड़ा गया है। फिर यहाँ पर देखेंगे टोटल जितने भी कैथोड हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं। अब ये चार चार का जो बना हुआ है ये ब्रिज है। अब ब्रिज में इसके इंटरनल जो इनपुट और आउटपुट होता है, तो यहाँ पर ये हो गया इसका आउटपुट यानी माइनस और ये हो गया प्लस।
अब इसको कुछ इस तरीके से देखें, जैसे ये है प्लस और ये माइनस, ऐसे यहाँ पर ये न्यूट्रल और ये फेज। अब ये जो न्यूट्रल और लाइन का कनेक्शन है, यहाँ पर जैसे देखें ये जुड़ा हुआ है आपस में और ये जुड़ा है आपस में, तो ऐसे यहाँ पर एक ब्रिज का ये हमारा इनपुट जुड़ गया आपस में और ये इनपुट आपस में जुड़ गया। अभी दोनों अगर एसी की लाइन दी जाएगी तो यहाँ पे और यहाँ पर दिया जाएगा, जिसका आउटपुट डीसी के रूप में यहाँ पर निकलेगा प्लस और यहाँ पर निकलेगा माइनस। अब इससे लाभ क्या है और इसको ऐसा क्यों बनाया गया, इसका फ़ायदा क्या है, ये कैसे काम करता है, इसको हम अगले वीडियो में समझते हैं।